IPL 2023 का फाइनल मैच गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच निर्धारित समय 28 मई को होना था, मगर पूरे दिन बारिश होने के चलते ये मैच नहीं हो सका और अब ये मैच रिजर्व डे यानी 29 मई सोमवार को खेला जाएगा। 28 मई को बारिश ने मैच का खेल तो बिगाड़ा ही, साथ में मैच देखने आए फैंस को भी कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। क्रिकेट के फैंस को सिर्फ निराशा हाथ लगी। इस बीच सोशल मीडिया पर कुछ फैंस की ऐसी तस्वीरें वायरल हो रही हैं जिनको देखकर आप हैरान हो जाएंगे। इन फैंस के अंदर ms dhoni की दीवानगी सिर चढ़कर बोल रही है। आलम यह है कि इन्होंने रेलवे स्टेशन पर ही रात बिता दी। दूर दराज से मैच देखने आए फैंस सिर्फ dhoni को मैच खेलते हुए देखना चाहते थे, मगर बारिश होने के कारण वो dhoni को देखे बिना नहीं जा सकते थे, तो उन्होंने अहमदाबाद के रेलवे स्टेशन पर ही सोकर पूरी रात गुजार दी। जो तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं, उनमें ये फैंस चेन्नई सुपर किंग्स की जर्सी पहने हुए देखे जा सकते हैं और स्टेशन पर सोते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इन तस्वीरों से साफ पता चलता है कि ms dhoni को लेकर फैंस में कितना क्रेज है और dhoni की एक झलक पाने के लिए ये फैंस कुछ भी करने को तैयार हैं। dhoni की लोकप्रियता पूरी दुनिया में गजब की है। इसका आलम अहमदाबाद में भी देखने को मिल रहा है, जब फैंस मैच देखे बिना घर नहीं जा रहे थे और इन्होंने स्टेशन पर ही सारी रात गुजार दी। इन तस्वीरों को देखकर dhoni की दीवानगी का पता चलता है। जैसे कि कयास लगाए जा रहे हैं कि dhoni का ये आखिरी सीजन हो सकता है, तो ऐसे में फैंस dhoni को अपने अंतिम मुकाबले में देखना चाहते हैं। आपको बता दें कि टॉस से आधे घंटे पहले मैदान पर बारिश शुरू हो गई और इसके बाद इंद्र देवता ने रुकने का नाम ही नहीं लिया और जिसके चलते मैच को अगले दिन यानी रिजर्व डे में शिफ्ट कर दिया गया। मगर रिजर्व डे वाले दिन भी इस फाइनल मैच पर बारिश का साया बना हुआ है। ये मैच भारतीय समय अनुसार शाम साढ़े सात बजे खेला जाएगा, लेकिन अहमदाबाद में आज भी बारिश होने की पूरी संभावना जताई जा रही है और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश को लेकर गुजरात में अलर्ट जारी कर दिया गया है। फिलहाल इस महत्वपूर्ण मैच पर बारिश का खतरा मंडरा रहा है।